आज हमारे पास में टॉपिक निकल गया है डमी। अब इस डमी में टॉपिक नहीं समझ में आ रहा, ये तो एक प्रॉफिटेबल सिचुएशन है, ठीक है। आपके पास बाकी लोगों से प्लस प्लस एज है, ठीक है, हाँ है ना। तो ये जो प्लस प्लस मतलब एक्स्ट्रा एज है, ये आप पे एक एक्स्ट्रा या प्लस प्लस रिस्पॉन्सिबिलिटी डालता है, ठीक है। और वो प्लस प्लस रिस्पॉन्सिबिलिटी किस चीज की होगी? क्लास इलेवेंथ की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी आपको साथ साथ में रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए। यस, अगर आपने डमी ले रखा है तो आपकी प्रैक्टिस बहुत अच्छी होनी चाहिए। फिर आपके पास कोई भी बैकलॉग नहीं होना चाहिए। इसमें क्या चीज डिस्कस करना चाह रहे हो मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है? ये तो प्रॉफिटेबल सिचुएशन है बेटा, एक बार उससे पूछ जो बेचारा सुबह सात बजे घर से निकलता है और कड़कती हुई धूप में स्कूल जाता है चलकर, या फिर बाइक से या स्कूटी से या बस से, फिर वापस आता है डेढ़ दो ढाई तीन बजे तक, फिर कुछ खाना खाने का प्रोग्राम बना ही रहा होता है, रिलैक्स कर ही रहा होता है, इतने में पीडब्ल्यू क्लास स्टार्ट हो जाती है। तो पावर पैक्ड शेड्यूल चल रहा है, आपको क्या चाहिए? ठीक है, हाँ है ना। तो जब आपके पास में टाइम ज्यादा है तो रिस्पॉन्सिबिलिटी भी ज्यादा है। क्लास इलेवेंथ का रिवीजन स्टार्ट कर दीजिए प्लीज, क्योंकि आपने अगर कहीं से टाइम इकट्ठा किया है तो start giving it to your studies. और प्रैक्टिस ज्यादा कीजिए, बैकलॉग आपका होना नहीं चाहिए। चलते हुए जो चैप्टर्स आपके चल रहे हैं तीनों सब्जेक्ट्स में, उसमें आपकी प्रैक्टिस बहुत अव्वल दर्जे की होनी चाहिए। क्या बोलती है पब्लिक? टाइम टेबल? अबे यार ये बनवा रहे हो मुझसे। चलिए डमी का टाइम टेबल देख लीजिए, ठीक है भाई। करीबन करीबन आप छह बजे उठ जाओ, ठीक है, सिक्स थर्टी तक या सेवन तक, चलो सात बजे तक आप स्टडी टेबल पे आ गए, है ना। सात से लेकर करीबन करीबन फाइव आवर्स बारह बजे तक, ठीक है। ये जो पढ़ाई है आप क्लास ट्वेल्थ की पढ़ाई कीजिए प्लीज, ठीक है, या फिर इसको उल्टा कर देते हैं, सात से लेकर दस बजे तक आप कक्षा इलेवेंथ की पढ़ाई कीजिए, इलेवेंथ की रिवीजन बोल दीजिए या पढ़ाई कीजिए। फिर ग्यारह बजे से लेकर ग्यारह से बारह, बारह से एक, एक से दो, दो से तीन, कक्षा ट्वेल्थ की पढ़ाई कीजिए।
और फिर आप बोल सकते हो कि चार बजे से लेकर नौ बजे तक पीडब्ल्यू की क्लासेस, और फिर दस बजे से लेकर बारह बजे तक रिवीजन। रिवीजन किसका? जो क्लास में पढ़ा है उसका। ठीक है, इसको अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना। क्लियर है भाई? हाँ, तो मैंने छह घंटे आपके लिए निकाल दिए हैं, दस से बारह, बारह से छह सोने का टाइम है, छह बजे उठ जाइए। डन। आप अगर रात को जाग के पढ़ते हैं तो मुझे उससे कोई समस्या नहीं है। आप वो यहां से टाइम कम करना चाहते हैं तो ये टाइम अगर आप यहां बढ़ाना चाहते हो that is also allowed and that is flexible, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, समझ गए कि नहीं समझे? बट हाँ, आपके पास इलेवेंथ का पढ़ाई करने के लिए भी कम से कम दो घंटे तो होनी चाहिए। मैंने तीन घंटे निकाल के दिए। मान लो अगर किसी की बारहवीं में हालत ज्यादा खराब है तो वो यहां से वन आवर इधर शिफ्ट कर दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, इस तरीके से आप बैलेंस करके चलिए, ठीक है।